Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. This is Swati, your spoken English educator. और magnet brain के इस प्लेटफॉर्म पे आपको पता है राइट कि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से लेके किंडरगार्टन से लेके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक आपको मिलता है सारा कंटेंट हर सब्जेक्ट का बिल्कुल फ्री। इसके साथ आईसीएसई या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, आपको कुछ भी चाहिए एकेडमिकली आपको इस प्लेटफॉर्म पे सब कुछ मिलता है। मतलब वन और टू चैप्टर्स के बाद you don't have to pay for anything. और जब अब हमने लॉन्च किया है spoken english course, तो spoken english course भी आपके लिए है एकदम फ्री। और आज इस कोर्स में मैं लेके आई हूँ आपके लिए body vocabulary, जिसका आज हम सेकंड पार्ट देखेंगे, which is your hand vocabulary. अब जब हम हैंड की बात करते हैं तो सबसे पहले हम पाम की बात करते हैं। This is your palm, ठीक है। इस एरिया से लेके इस एरिया तक को अपन क्या कहते हैं? पाम, हथेली, पाम, ठीक है। अब इसमें अगर इसको आपने मुट्ठी बना ली, मुट्ठी को क्या कहते हैं हम? फिस्ट, फिस्ट, ठीक है। तो यहाँ जो ये मुट्ठी होती है इसको आप क्या बोलोगे? Fist, F I S T, okay. अब ये जो पार्ट होता है जहाँ आप वॉच पहनते हो, इसको हम कहते हैं रिस्ट। क्या कहते हैं? Wrist, W R I S T. अब आते हैं हम फिंगर्स पे। So this is your thumb, this is first वाली जो फिंगर होती है इसको इंडेक्स फिंगर कहते हैं, index finger. Then you have your middle finger, फिर आती है आपकी रिंग फिंगर। ये जो थर्ड फिंगर होती है, ठीक है, इस फिंगर को हम कहते हैं रिंग फिंगर और इसको बोलते हैं हम little finger. Understood? Thumb, index finger, middle finger, ring finger, little finger, ठीक है। अब ये जो, ये जो बोन वाला, ये वाला जो पार्ट होता है ना, जिसको अपन आप लोग ऐसे चटकाते रहते हो, इसको हम कहते हैं नकल्स। नकल्स की स्पेलिंग के से स्टार्ट होती है, जिसमें के साइलेंट होता है, नकल, ओके। अब ये जो है इन्हें हम कहते हैं नेल्स। इन्हें क्या कहते हैं हम? नेल्स कहते हैं। नेल के जो आसपास का जो पार्ट होता है, जो कभी-कभी स्किन थोड़ी कड़क हो जाती है, कुछ लोगों की आदत होती है ऐसे ऐसे दांत से निकालने की, इसको हम कहते हैं क्यूटिकल। क्या कहते हैं इसको? जो नेल के जो नीचे वाली ये वाला जो एरिया होता है आसपास का, इसको हम कहते हैं क्यूटिकल। सो फिंगर नेल ये पूरा आपको पता चल गया, and this is entire thing is palm, clear. अब आते हैं हम, ये सिर्फ पाम हुआ, hand vocabulary अभी इनकम्प्लीट है, ठीक है। अब हम आते हैं, क्योंकि हैंड कहाँ से कहाँ तक होता है, हैंड होता है आपके शोल्डर से लेके फिंगर नेल तक, इधर तक ये पूरा हैंड होता है। सो, अब आपको पता चल गया, this is your palm, this is your fist, ये होता है आपका रिस्ट। रिस्ट के बाद ये जो पार्ट होता है यहाँ से लेके यहाँ तक का, इसे हम कहते हैं फोर आर्म, इसे हम कहते हैं फोर आर्म। अब यहाँ पे ये जो पार्ट है कोहनी, इसको हम कहते हैं एल्बो।
Now this part जहां आप डोले शोले बनाते हो, इसको हम कहते हैं अपर आर्म। सो ये क्या हो गया, फोर आर्म, ये हो गया आपका अपर आर्म। और जो आपके जो आर्मपिट्स, आर्मपिट्स को हिंदी में क्या कहते हैं, अंडर आर्म्स, जो बेसिकली ये वाला जो पार्ट होता है इसको आप कहते हो आर्मपिट। आर्मपिट मतलब एक पिट का मतलब होता है गड्ढा, तो ये गड्ढे जैसा होता है ना, इसलिए हम इसे कहते हैं आर्म का पिट, आर्म पिट। क्लियर? सो ये थी हमारी hand vocabulary. ये आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। क्यों? क्योंकि जैसे हम रिस्ट वॉच बोलते हैं, मेरे नकल में लग गई या मेरा फिंगर नेल टूट गया, ठीक है, या अरे तुम अपने क्यूटिकल्स क्यों खा रही हो, you should know these words. Clear? Okay, so now what we are going to learn, अब हम सीखने वाले हैं कुछ बहुत ही ईजी phrases और इडियम्स जो कि हैंड इस वर्ड से रिलेटेड हैं और बहुत आसान है, आप उनको अपने डेली कॉन्वर्सेशन में यूज कर सकते हो। So the first one is get out of hand. Get out of hand का मतलब होता है अब आपके हाथ की बात नहीं रही, मतलब अब आपके हाथ से चली गई है, मतलब आपके कंट्रोल से बाहर हो गई है। तो जैसे आप बोलोगे ओ my God, you know she has got out of hand, वो तो अब बस अपने हाथ से निकल गई है। या the problem has got out of hand, मतलब अब ये जो प्रॉब्लम है ये हमारे हाथों से निकल चुकी है, अब तो हमें किसी स्पेशलिस्ट की ज़रूरत पड़ेगी। So my uncle's drinking problem got out of hand and eventually he became an alcoholic. मेरे जो अंकल थे उनकी जो ड्रिंकिंग प्रॉब्लम थी, मतलब maybe he was consuming a lot of alcohol, वो बहुत ज़्यादा शराब पीते थे, वो प्रॉब्लम एकदम जो है आउट ऑफ कंट्रोल हो गई और इसकी वजह से जो है वो एक अल्कोहलिक बन गए हैं। अंडरस्टूड द यूज? आप कैसे यूज करोगे इसको, मुझे मैं कुछ सेंटेंसेस क्रिएट करके बताओ कमेंट सेक्शन में। चलिए दूसरा देखते हैं। Experience something first hand. Experience something first hand, इसका मतलब होता है टू एक्सपीरियंस समथिंग योरसेल्फ। अगर मैंने बोला come on, this this was my first hand experience. First hand experience मतलब मैंने किसी की सुनी हुई या किसी की बताई हुई बात नहीं बता रही हूँ, मैं जो मेरे साथ हुआ एग्जैक्टली मैं वही बता रही हूँ। सपोज आप ना कोई हॉरर स्टोरी बता रहे हो, एकदम स्कैरी सी, और लोग आपको ऐसे देख रहे हैं कि झूठ बोल रही है, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। So you can tell the person, no, this is a first hand experience, this is my first hand experience, मतलब ये आप बीती है, मैं किसी की देखी सुनी बात नहीं बता रही हूँ। एग्जाम्पल देखते हैं। I did not realize how hard it was to be a parent until I experienced it first hand. मुझे पता ही नहीं था कि एक पेरेंट बनना, एक जो है मतलब आप जब मम्मा बनते हो या पापा बनते हो, वो कितना मुश्किल होता है जब तक मेरा खुद का एक्सपीरियंस नहीं था, मतलब जब तक मुझे फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस नहीं मिला था। Understood? Next is change hands. ये चेंज हैंड्स का मतलब क्या होता है? हाथ बदल देना? नहीं।
For an object to be passed or sold from one owner to another. अब जैसे मान लो कार है, ठीक है, सो, अब मैंने अपनी कार जो है दस साल चलाई और उसके बाद बेच दी, फिर सामने वाले ने दो साल चलाई उसके बाद बेच दी। अब थर्ड ओनर जो है उसका वो क्या बोलेगा, यार ये कार तो एकदम जो है ट्रैश हो गई है because it has changed a lot of hands. Changed a lot of hands मतलब बहुत सारे लोगों से होते हुए मेरे पास आई है ये। एग्जाम्पल देखते हैं, this house has changed hands several times since it was built. ये जो घर है इसके ओनर्स काफ़ी बार बदले हैं, मतलब पहले कोई रहता था, फिर कोई और रहा, फिर कोई और रहा। तो आप ये कहोगे this house has changed hands several times. Understood? It, this house has changed hands several times. Now next is have got your hands full. Now when I say oh my my hands are full, इसका मतलब मेरे पास बहुत काम है, मैं बहुत ज़्यादा बिजी हूँ, ठीक है। To be completely busy और occupied with something. I cannot meet you, my hands are full. I cannot come to the birthday party, यार my hands are full. तो इसका मतलब होता है मैं बहुत ज़्यादा बिजी हूँ। Barry and Martha have six children and four dogs. They are certain, they have certainly got their hands full. अब यहाँ पे दो लोग हैं, बैरी एंड मार्था, उनके छह बच्चे हैं और उनके घर में चार कुत्ते हैं। तो उनकी लाइफ कैसी होगी? हाँ, आसान सी नहीं। They have got their hands full, मतलब they are always busy. Okay, next is try your hand at. So अगर आप कोई नई चीज़ ट्राई कर रहे हो, ठीक है, तो आप क्या बोलोगे, यार मैं भी ये ट्राई करना चाहता हूँ। जैसे आपने कभी गिटार नहीं बजाया, now you wish to play guitar, तो आप बोलोगे I want to try my hand at playing guitar, I want to try my hand. So basically try your hand का मतलब होता है किसी चीज़ को पहली बार ट्राई करना, try doing something for the first time. Understood? So I have never taken a cooking class, but I would like to try my hand at it. मैंने कभी कुकिंग क्लास नहीं ली है, लेकिन मैं इसको ट्राई करना चाहूँगी, मैं एक बार पहली बार इसको एक्सपीरियंस करना चाहूँगी। बहुत ईजी है, इजीली यूज़ कर सकते हो इसको, ठीक है। अब है एट हैंड। ये एट हैंड का मतलब क्या होता है? एट हैंड का मतलब जो कि बहुत रेडिली अवेलेबल है, जैसे कि I like to have a dictionary at hand when I'm reading a book in English. मुझे अपनी इंग्लिश इंप्रूव करनी है, सो, मुझे लगता है कि जब भी मैं कोई नई बुक पढ़ रही हूँ तो मुझे लगता है मेरी डिक्शनरी एकदम मेरे पास में होनी चाहिए, वरना क्या होगा, मुझे कोई वर्ड नहीं समझ में आएगा, फिर मैं जाऊँगी डिक्शनरी लेने के लिए, फिर उसके बाद इतना टाइम वेस्ट क्यों। तो एट हैंड का मतलब होता है रेडिली अवेलेबल। जैसे कि I always like to have a pen at hand whenever I am explaining something. अगर मैं किसी को कुछ एक्सप्लेन कर रही हूँ तो मेरी आदत है मेरे हाथ में हमेशा एक पेन होता है, क्योंकि मैं लिख के समझाती हूँ तो मेरे को लगता है सामने वाले को बहुत इजीली समझ में आ जाता है। अंडरस्टूड? चलिए दूसरा देखते हैं।
गिव अ हैंड और लेंड अ हैंड मतलब क्या होता है? किसी की मदद करना। To help somebody with something, especially something that requires physical effort, okay? अब जैसे मैं एक बैग उठा रही हूँ, suppose I am travelling, okay, suppose I am travelling और मेरे हाथ में है एक बहुत बड़ा सा trolley bag and it's extremely heavy और एस्केलेटर रुक गया। एस्केलेटर क्या होता है? जहाँ पे आप ऊपर जाते हो ना, जो मूविंग स्टेयर्स होते हैं उन्हें एस्केलेटर कहते हैं, वो रुक गया। तो आपने क्या बोला? एक भला मानस जा रहा था, आपने उससे कहा hi, could you please give me a hand. इसका मतलब ये नहीं कि उसने खच्च से काटा, मैम ये लीजिए हैंड, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। इसका मतलब होता है कि आप उससे रिक्वेस्ट कर रहे हो किसी काम को करने के लिए, आप उससे मदद मांग रहे हो। तो आप क्या बोलोगे? Could you please give me a hand, understood, could you please give me a hand और लेंड मी अ हैंड। और वो बोलेगा श्योर। मना कर दिया तो फिर आप कुछ कर नहीं सकते, लेकिन यूजुअली लोग बड़े अच्छे होते हैं और वो बोलते हैं श्योर और वो आपकी हेल्प कर देंगे, ठीक है। अब जैसे है I can't carry all these books by myself, could you give me a hand. Example क्या हो गया? ये सारी बुक्स मैं खुद नहीं पकड़ सकती, could you give me a hand, मतलब क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो। Next is give someone a hand, किसी को हाथ देना, गिव समवन अ हैंड। इसका मतलब होता है also has another meaning when an audience claps their hands to someone. Come on, give him a like big, like give him a hand. इसका मतलब क्या है? तालियां बजाओ, किसी को अप्रिशिएट करो, अपलॉड करो। Okay, so when the politician finished his speech, the audience give him a hand, gave him a hand. जैसे ही उस पॉलिटिशियन ने अपनी स्पीच को फिनिश किया, ठीक है, तो ये टू और थ्री हटा दो यहाँ से, तो जैसे ही उस पॉलिटिशियन ने अपनी स्पीच को फिनिश किया, so everybody gave him a hand, मतलब सबने उनकी, उनको अपलॉड किया, क्लैप किया उनके लिए। ओके ना, next is wash your hands off. Wash your hands off का मतलब क्या होता है? To stop being responsible for और इन्वॉल्व इन समथिंग। तुम इस काम में मत पड़ो, तुम इस काम से दूर रहो। इस ऐसे टाइप के जो होते हैं ना, यार मुझे लग रहा है इनमें ज़रूर कुछ गड़बड़ है, तुम तो दूर ही रखो अपने आप को। Wash your hands off them, wash your hands off this work. इसका मतलब होता है किसी चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होना, किसी चीज़ से दूर रहना। The manager washed his hands off the whole situation and told us to solve the problem ourselves. इसका मतलब क्या हुआ? कोई एक प्रॉब्लम आई ऑफिस में और अब किसी को समझ में नहीं आ रहा था क्या करना है, मैनेजर को भी समझ में नहीं आ रहा था। उसने क्या कहा, भैया तुम लोग देख लो तुम्हें क्या करना है, मुझे तो नहीं पता, मैं तो जा रहा हूँ। टीम को दे दिया पूरा। तो what did he do? He washed off his hands, he washed off his hands और उसने पूरा काम दूसरे के माथे मढ़ दिया। Understood the meaning? These are some of the very easy हैंड idioms and phrases, जो हैंड वर्ड आता है जिसमें ईडियम्स और phrases होते हैं, ट्रस्ट मी आप इनको अपनी डेली कॉन्वर्सेशन में यूज कर सकते हो। Now what do you have to do, आपको इस वीडियो में जो है बहुत सारे जितने भी अभी मैं पढ़ाती जा रही हूँ इनके बस सेंटेंसेस क्रिएट करने की कोशिश करना, ठीक है। नेक्स्ट है हैंड्स आर टाइड, मेरे हाथ बंधे हुए हैं, मतलब मैं कुछ नहीं कर सकता, माय हैंड्स आर टाइड, ये तो अपन हिंदी में भी बहुत कहते हैं। Not have the ability to help और टेक एक्शन, जैसे किसने कहा प्लीज़ आप कुछ करिए, I am sorry my hands are tied, मतलब मेरे हाथ बंधे हुए हैं, मैं कुछ नहीं कर सकता। I am sorry there is nothing I can do, my hands are tied. Okay, next is know like the back of your hand. अरे टू का टेबल, अगर मैं बोलूँ टू का टेबल आता है, आप बोलोगे अरे आँख बंद करके आता है, सपने में पूछ लो तो आता है। इसको आप बोलोगे I know it like the back of my hand. आपको आपके हाथ का पीछे का पता है ना, आप ऐसे सोचते तो नहीं अरे ये किसका हाथ है, कंफ्यूज तो नहीं हो जाते हो, नहीं होते ना। So that is the meaning to know a place very well, to know a place, to know something very well. So she lived in New York for 20 years. She knows the city like the back of her hand. वो 20 साल से न्यूयॉर्क में रही है, उसको वो सिटी इतने अच्छे से बताए like the back of a hand, मतलब she knows is, she knows it in and out. Hands down का मतलब क्या होता है? Obviously, unquestionably, without a doubt, मतलब क्वेश्चन ही नहीं है। हैंड्स डाउन का मतलब जैसे Sara was hands down the best skater at the competition. अब जैसे Magnet Brains is hands down the best educational education channel on YouTube. अब मैंने ये क्या कहा, Magnet Brains is hands down, मतलब Magnet Brains is undoubtedly, undoubtedly, Magnet Brains is unquestionably, मतलब इसमें तो कोई दो राय ही नहीं है जो हम बोलते हैं, उसको हम कहते हैं hands down. She is hands down the best dancer ever, you are hands down the best student ever. Understood? Next है अ हैंड मी डाउन। ये वर्ड, ये जो है ना, ये आई थिंक हैरी पॉटर में भी यूज हुआ था, if you have seen Harry Potter. So basically क्या होता है, रॉन की जो फैमिली होती है वो कितनी बड़ी फैमिली होती है, and they are not very like financially, वो लोग बहुत ज़्यादा जो हैं स्टेबल भी नहीं होते। रॉन को किसके कपड़े मिलते हैं? उसके बड़े भाई के, उसके बड़े भाई के, उसके बड़े भाई के। तो क्या होता है यहाँ पे, इसको बोलते हैं hand me down. Hand me down मतलब कोई भी कपड़ा जो कि किसी बड़े भाई बहन का था और उसके बाद दूसरे को मिल गया, या जैसे आपके घर में आपने कोई ड्रेस पहना और उसके बाद वो आपको छोटा हो गया तो मम्मा ने उसको मेड की बेटी को दे दिया, तो वो जो मेड की बेटी है उसके पास ये जो कपड़ा, it's a hand me down. Hand me down का मतलब ये होता है जो किसी ने यूज़ किया हुआ है और आप किसी और को दे रहे हो पहनने के लिए। एग्जाम्पल देख लेते हैं।
My mother never bought me new clothes. She just gave me hand me downs from my sister. मेरी माँ ने मेरे लिए कभी नए कपड़े खरीदे ही नहीं, सिर्फ मेरी सिस्टर के जो पहने हुए कपड़े थे वही मुझे दे दिए। पहने हुए कपड़े को हमने क्या बोला है? Hand me downs. She just gave me hand me downs from my sister. She just gave me hand me downs from my sister. Okay, second hand का मतलब क्या होता है? जो कोई इंसान यूज कर चुका है, like I was not at the party, I only heard about it second hand. अब सेकेंड हैंड के हम अगर मीनिंग देखते हैं ना तो दो होते हैं। एक तो ये कि है ना किसी ने ऑलरेडी यूज़ किया हुआ है और आप यूज़ कर रहे हो तो आप उसे सेकेंड हैंड कहते हो। जैसे आपको याद है मैंने आपको बताया था फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन, वैसे ही सेकेंड हैंड मतलब सुनी हुई बात या किसी की कही हुई बात को आप दोहरा रहे हो, उसको बोलते हैं second hand. Next is in good hands, मतलब अगर मैं कहूँ कि you know, uh, don't worry your child is in good hands, your child is in good hands मतलब your child is being taken care of. अगर मैं बोलूँ आपका बेटा जो है ना इज इन गुड हैंड्स, मतलब आपका जो बेटा है वो बहुत ही केयरफुल हाथों में है, जो उनका बहुत ख्याल रखेंगे। Understood? Example, don't worry your car is in good hands, Williams an excellent mechanic. अब आप किसी गराज में गए, वहाँ पे आपने अपनी कार को बनवाने के लिए दी, नई नई कार है आपकी, और किसी ने जो थी आपकी कार को you know एक डेंट मार दिया उसमें। अब आप लेके गए मैकेनिक के पास, बड़े परेशान हो गए आप, और वहाँ पे जो मैनेजर था उसने कहा डोंट वरी, आपकी जो कार है इट्स इन गुड हैंड्स, जो विलियम है वो बहुत अमेजिंग मैकेनिक है, it is in good hands मतलब आपकी कार का प्रॉपरली ख्याल रखा जाएगा। अंडरस्टूड? अब है have a hand in. Do you have a hand in this murder? Do you have a hand in this murder? Yes और no? No. Have a hand mean मतलब होता है तुम्हारा क्या कोई रोल था इसमें? Janet's cousin, who is a vice president at the company, had a hand in getting her a job. Janet का जो कज़न है, जो उस कंपनी का वाइस प्रेसिडेंट है, उसका हाथ है उसको जॉब दिलाने में। उसको उसकी काबिलियत के बेसिस पे जॉब नहीं मिला, उसका हाथ है। सो हैव अ हैंड का मतलब होता है उसका हाथ होना, इसका मतलब उसका रोल होना, उसका इन्वॉल्वमेंट होना। Take matters into own hands. अब ये मामला मैं देखूँगी, अब ये जो मामला है ना वो मेरे हाथों में है, अब ये प्रॉब्लम मेरे हाथों सॉल्व होगी, मतलब अब ये जो जिम्मेदारी है ये मैंने अपने नाजुक कंधों पे उठा ली है। इसका, इसको हम कहते हैं to take matter in your own hands, मतलब to take action on a problem yourself because other people have failed to do so. जैसे तुमने बोला जाओ तुम जो है गड्ढा खोद के आओ, नहीं तुम गड्ढा खोद के आओ, नहीं तुम गड्ढा खोद के आओ, फाइनली किसी ने नहीं खोदा तो आपको ही जाके खोदना पड़ा। So you have taken the matter in your own hands. Understood? The city had not done anything about the trash in the park, so citizens took matters into their own hands and organized day to clean it up. जो जो शहर था उसने पूरे जो कचरा, पार्क में बहुत सारा कचरा था, लेकिन म्युनिसिपल कॉरपोरेशन कुछ कर ही नहीं रहा था। तो क्या हुआ, वहाँ के जितने भी निवासी थे, जो जितने भी सिटीजन थे, उन्होंने मामला अपने हाथों में लिया और खुद ही सफाई कर दी। अंडरस्टूड? अब है tip your hand. Tip your hand का मतलब क्या होता है? To reveal a secret specially about your plans और ओपिनियंस। टिप योर हैंड का मतलब होता है आ, थोड़ी सी जो है ना अंदर की बात बताना, थोड़ी सी सीक्रेट को रिवील कर देना। जैसे आई टिप योर हैंड मतलब the director tip his hand on plans for his next movie. एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रहा था जहाँ पे डायरेक्टर ने अपनी नई आने वाली मूवी के बारे में सीक्रेट रिवील किए, तो ही tipped his hand. Understood? Next है on the one hand, on the other hand. On the one hand, अब इसका मतलब होता है एक जगह तो तुम जो है पढ़ाई नहीं कर रहे हो, दूसरी जगह तुम जो हो बड़े बड़े सपने देख रहे हो। So on one hand you are not studying, on the other hand you are like you know you are trying to be Obama और समथिंग। इसका मतलब this expression is used to compare two aspects of a situation. Example, on the one hand, my job pays well, but on the other hand, it's very stressful. एक जगह देखा जाए तो मेरी जो जॉब है वो मुझे अच्छा खासा पेमेंट देती है, सैलरी अच्छी आती है, लेकिन ऑन द अदर हैंड ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेस भी देती है। क्लियर? चलिए, दीज वर लाइक बहुत सारे देखे हैं हमने, I know काफ़ी सारे देखे हैं, लेकिन आपको मैं ये थोड़ी ना कह रही हूँ एक दिन में सब याद कर लो। You can write it somewhere, keep, आप इस जो वीडियो है इसको डाउनलोड करके रख सकते हो, सेव करके रख सकते हो, you can watch it later as well. आपको बस ये करना है कि है ना अपनी इंग्लिश का लेवल बढ़ाना है। हैंड का मतलब सबको पता है, गिव का मतलब सबको पता है, but give me a hand का मतलब नहीं पता था। अब पता है गिव मी अ हैंड का मतलब होता है मेरी मदद करो। So give me a hand, why? Because मैं चाहती हूँ मेरे जो स्टूडेंट्स हैं उनकी जो इंग्लिश है वो यहाँ से यहाँ पहुँच जाए। So please give me a hand. Okay, so I take your leave. ये सारे जो वीडियोस हैं आपको मिल जाएंगे स्पोकन इंग्लिश पे। बेसिकली जो है magnet brains की वेबसाइट के होम पेज पे स्पोकन इंग्लिश का टैब है, इधर पे जाके आपको वॉच नाउ पे क्लिक करना है, जो भी वीडियो देखना है उस पर क्लिक करना है, and this is how your video will start. Okay, thank you so much once again. ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा? आपके लिए यूजफुल था? अगर था तो do write in the comment section and don't forget to like, share and subscribe. Take care of yourself.